सब्सक्राइब कीजिए Sikho Jano Technical चैनल को और साथ ही बेल आइकन को दबा दीजिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम कृष्णा है और आप देख रहे हैं Sikho Jano Technical. दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जो google play store होता है उसमें एक बहुत ही बेस्ट अपडेट्स आई है और वो अपडेट्स देखकर यार आप भी बहुत मतलब कहेंगे यार कमाल की अपडेट्स आ गई है। तो फ्रेंड्स हमने देखा, जैसे ही हमने google play store पे गया और देखा तो मुझे तो मतलब यार बहुत मतलब खुशी सा फील हो रहा है कि यार अब google play store भी मतलब कुछ नया नया कर रहा है। तो फ्रेंड्स क्या नया है google play store पे और कहाँ देखने को मिलेगा, आज हम इस वीडियो में पूरी डिटेल के साथ बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा क्योंकि बहुत ही मज़ेदार का वो ऑप्शन अवेलेबल हुआ है, एक बहुत ही मतलब कमाल का चीज़ है फ्रेंड्स। तो आपको इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है और चैनल पे नहीं तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा देना है। तो फ्रेंड्स फाइनली हम आपको उस ऑप्शन के बारे में पूरी डिटेल के साथ बताने वाले हैं और कैसे कहाँ कब यूज करना है यानी पूरी डिटेल देने वाले हैं। तो चलिए हम अपने मोबाइल स्क्रीन पे चलते हैं और वहाँ पे चल के सीख लेते हैं कि यार कौन सा ऑप्शन है, कैसे यूज करना है और कहाँ पे देखने को मिल रहा है, google play store ने क्या ऐसा नया फीचर्स मतलब ऐड कर दिया। तो फ्रेंड्स बहुत ही कमाल का फीचर्स है, मैं वहाँ लेके चलता हूँ ताकि आप भी उसे देख सकें। तो फ्रेंड्स फाइनली हम अपने मोबाइल स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं, मैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे बगल में आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। तो हम आ गए हैं मोबाइल स्क्रीन पे। अब यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि क्या ऐसा google play store में अवेलेबल हुआ है, यानी कौन सी ऐसी ऑप्शन है ये जो आप यूज कर सकते हो। बहुत ही कमाल का ऑप्शन है, हम तो देखकर मतलब यार बहुत खुशी हुई। तो यहाँ पे हम फाइनली चलते हैं google play store में और यहाँ से google play store को ओपन कर लेंगे और जैसे ही ओपन करेंगे फ्रेंड्स कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखता है। नॉर्मली सभी फ़ोन में ऐसे ही ऑप्शन दिखता है, लेकिन यहाँ पे वो जो नया फीचर्स आया है फ्रेंड्स, नया अपडेट्स आई है google play store में, वो कौन सा है, कमाल का है यार। तो आपको करना क्या है, देखिए हम यहाँ पे आपको पूरी डिटेल के साथ बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए आपको ऊपर की तरफ थ्री लाइन दिख रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर की तरफ यहाँ पे थ्री लाइन दिख रहा है ना, इस पर आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आपको सिंपली क्लिक करना है। और जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, आपको थ्री लाइन पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पे बहुत सारी ऑप्शन सेटिंग्स खुल के आ जाती है, बहुत सारी ऑप्शन दिखता है, my apps and games, notification, subscription और बहुत विश लिस्ट है, यानी बहुत सारी ऑप्शंस दिख जाती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सिंपली आपको करना ये है, ऊपर वाला जो फर्स्ट ऑप्शन है माई Apps एंड गेम्स, तो फ्रेंड्स सिंपली आपको क्या करना है, माई Apps एंड गेम्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपके सामने यहाँ पे कुछ ऊपर की तरफ आपको ध्यान से देखना है फ्रेंड्स, ध्यान से देखना है, तब आपको भी शायद पता चल जाएगा क्या है हमारे बताने से पहले। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं पहला जो ऑप्शन आपको देखने को इसमें मिल रहा था वो है अपडेट्स का, यानी अपडेट्स लिखा हुआ आपको दिख जा रहा था। उसके सेकंड नंबर पे इंस्टॉल इंस्टॉलेड एप्लीकेशन, यानी जो इंस्टॉलेड आपके फ़ोन में जो इंस्टॉल है पहले से, तो वो एप्लीकेशन वहाँ पे दिखे। और लाइब्रेरी यहाँ पे देख सकते हैं। और फ्रेंड्स लाइब्रेरी यहाँ पे देख सकते हैं, लाइब्रेरी के बगल में आपको एक ऑप्शन जो नया आया है, क्या है वो है, देख सकते हैं यहाँ पे शेयर। जी हाँ दोस्तों, शेयर बीटा, इसके जगह पे बीटा दिख रहा था, शेयर का ऑप्शन नहीं था, लेकिन google play store ने ऐसा ऑप्शन अवेलेबल यानी ऐड कर दिया है, अपडेट्स ला दिया है। फाइनली आप देख सकते हैं यहाँ शेयर का ऑप्शन है, इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, इसका यूज के कहाँ कर पाएंगे आप देख सकते हैं। फाइनली कुछ इस तरह का इंटरफेस दिख गया। तो यहाँ पे यूज कैसे करना है फ्रेंड्स, हम आपको बताने वाले हैं। देखिए यहाँ पे share apps with nearby share, तो फ्रेंड्स आप इसका यूज कर सकते हैं वो भी बिना इंटरनेट कनेक्शन के। तो फ्रेंड्स यहाँ से क्या कर सकते हैं, जो भी आपके मोबाइल फ़ोन में ऐप है, ऐप आपने इंस्टॉल कर रखा है और चाहते हैं अपने फ्रेंड्स को सेंड करना, nearby कोई फ्रेंड्स है उसको शेयर करना चाहते हैं, तो आप इसे सेंड कर सकते हो वो भी बिना इंटरनेट कनेक्शन के। जैसे मान लीजिए nearby में कोई है, आपके अड़ोस पड़ोस है, कोई मतलब कुछ दूरी पे है, अगर nearby में ही है यानी nearby में, तो आप उसे भेज सकते हैं बिना इंटरनेट के। तो आपको करना क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ऑप्शन है सेंड का और दूसरा ऑप्शन है रिसीव का। तो आपको करना क्या है, अगर आप कोई एप्लीकेशन सेंड करना चाहते हैं अपने फ्रेंड के साथ, तो आप google play store से ही सेंड कर सकते हैं, वो भी बिना किसी इंटरनेट के, और ना ही आपको पास बुलाना होगा, एकदम पास भी नहीं जरूरी है, यानी दूरी पे भी रहेंगे तो यानी nearby आपके अगल बगल में कहीं है तो आप भेज सकते हैं। तो उसके लिए करना क्या है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे सेंड वाले बटन पे जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे क्लिक करते ही फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। जितनी भी एप्लीकेशन आपने अपने फ़ोन में इंस्टॉल किए होंगे यानी डाउनलोड किए होंगे, सारी एप्लीकेशन यहाँ पे शो हो जाएगी। और यहाँ पे जो भी एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल करके रखा है सारी एप्लीकेशन आपकी खुल के यहाँ पे आ जाएगी। और आप जो भी एप्लीकेशन सेंड करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए वाला एप्लीकेशन है, हम इसको सेलेक्ट कर लिए, ये अपने फ्रेंड के साथ भेजना चाहते हैं या कोई और इसके साथ भेजना चाहते हैं, दो एप्लीकेशन को हम भेजना चाहते हैं, तो दोनों पर हम सेलेक्ट कर लिया। अब करने क्या फ्रेंड्स, यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हैं एक तीर का निशान है, इस पर सिंपली क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, अगर उसके मोबाइल में आपके जो फ्रेंड है उसके मोबाइल में google play store में रिसीव वाला ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, जैसे मान लीजिए तो हमने सेंड किया, जैसे वो अपना ऑन करते हैं रिसीव वाला ऑप्शन, हम बैक आके आपको दिखा देते हैं पूरा सिंपली। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे रिसीव वाला बटन, जैसे मान लीजिए आपके फ्रेंड कुछ आपको भेज रहे हैं, कोई एप्लीकेशन भेज रहे हैं, तो आपको करना है फ्रेंड्स शेयर पे जाना है, यहाँ पे रिसीव वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही रिसीव वाले बटन पे क्लिक करेंगे, जैसे मतलब वो भेज रहे हैं तो तुरंत आपका मतलब जैसे आप कोई शेयर शेयर वाला एप्लीकेशन होता है यूज करते हैं नॉर्मली वैसे ही कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद से फ्रेंड्स आप उनको भेज सकते हैं, वो आपको भेज सकते हैं, यानी दोनों आपस में लेन देन कर सकते हैं एप्लीकेशन का। तो यानी ये इसका मतलब यह है कि फ्रेंड्स यहाँ से अब आपको कुछ मतलब करना नहीं होगा, बहुत ही ईजी तरीके से google play store से ही आप आसानी से बिना कोई एप्लीकेशन डाउनलोड किए कोई भी एप्लीकेशन शेयर कर सकते हैं, ले मंगा सकते हैं, ले सकते हैं। तो दोस्तों ये फीचर्स आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये फीचर्स आपके लिए मतलब कैसा लगा, अच्छा है कि नहीं अच्छा है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अभी भी कुछ डाउट है तो भी पूछिएगा, हम बताएंगे जरूर, रिप्लाई जरूर करेंगे। और ये वीडियो पसंद है फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फ्रेंड्स ये बहुत ही लेटेस्ट फीचर्स है, बहुत ही कमाल का चीज़ है हमारे ख्याल से। आपका ख्याल क्या है नीचे लिख दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।